अधनातु कलव सर्वे विरुद्धाचार तत्परा स्वाध्यायादि प्रियाहिना तथाचार परांग मुखा प्रियमानम तथाचारम विरिहीनम प्रकुर्वते विक्षित मनसो भ्रांता जिभो पस्थ परायना प्रात्य प्राया सतो दुष्टा तत्र धर्म कथम भवेत शट्विस संपध्यते धर्मस ते दुल्लबतरा कलव अथा की धर्म मार गेना सित्वा कृष्टनम भजेत सदा श्री भागवत मार गेना सकधन्चित रिष्यत हाँ कल अपने शून निकाल रखने की सोची थी तो कोई को कुछ पूछनो है तो टेक्स्त में कोई डिफिकल्टी होए बिर्जबाशा के कारण तो हाँ हाँ जरूर लट्म गान भाई ये पृष्ण अपन प्रवचन के बाद रखेंगे ये जो है नशुनिकाल के पृष्ण या में जो कोई डिफिकल्टी आ रही होए पूछे आप जरूर डेफिनेटली भूलियो मत पर प्रवचन के बाद या वकत अपन ये जो बाँच के आए हो वाँ में कोई टेक्स्त में कोई डिफिकल्टी होए तो वो फिर केरी फॉरवर्ड नहीं होए या अपन वो पहले खुला सा कर लें वाके बाद से करेंगे क्योंकि जो अपन ने अनवय और अर्थ से दियो है और जो भावार्थ से दियो है वाँ में कोई डिफिकल्टी होए तो सौल हो जाए तो फिर वाको व्याक्यान होए या दृष्टी सो बाकि ये सब क्वेश्चन जो है न वो तो अपन करेंगे बाद जरूर नहीं होए तो मैं शरू करो पेज क्यों पेज नीचे सो अच्छा अच्छा सा रिए अच्छा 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 जब वेद ना ही तो वेदों को सकने धर्मन को वभाव वयो जानिये सो क्या अच्छा विरोधा पास में बाद विरोधा पास में यथा शक्ती ना थी वहां चाहिट ले ठाई लागी रहोचे यथा शक्ती वहां ची ले ठाई ना विरोधा पास में दूर करवा प्रभुजे यथा शक्ती शब्द वाप्रिय ठे अनुवाद मां पंट आवे ठे जो मूल मां पाशन्ड मत स्वीकारम अकर्त्वा यथा शक्ती ठे ना अने अहीं पंड यथा शक्ती ठे एक सेकेंड ओ, एक सेकेंड एक सेकेंड एक ले कुई पन कामकाजमा लागेला वलगेला मान से सवारे के ताँजे मौनिंग वाक, एवनिंग वाक मा थड़ीक शुद्धवा लेही लेवी जो जो ये तो तो तमें शुद्धवा लेवा जाओ नस वदर अशुद्धवा मले तो जी घर मा ये तरत ना थी आवती अशुदवा कार्बन मुनोपसाइड वाली रोड पर तमें वॉकिंग करवा जाओ तो वधारे आवे हवे शुक कई शक्ये एना थी घर नी बाहर ना निकलू कॉसिबल न थी घर ने बाहर निकल चो नहीं तो तमारे वॉकिंगे नहीं था है तो यथा शक्ति कोई गाडन मा जही ने कहाँ कि वृकिंगने नीची जाइने कि दरिया काच içे जै यथा शक्ति जेकि क्यी वॉकिंग करी शक्ता उकरी ने कहाँ यहाल्वा चाल्वा न अधिदम राख्षा तो स्वष्ठ रहीचो अवे जे स्वष्ठता स्वष्ठवाईू मा होवी जोई है यह तो नई द मले न क्एम तो स्वष्ठवाईू जनौ यह तो वाकिन न फायदा शो तो अपन यह था शक्ति जे साहित एकर भूजो जे सराउंडिंग में आपने जीवता हो ये, तेमा मरवानू तो नतिज ना, एकले survival for struggle तो करवा नीचे ना, struggle for survival. Are you calm? वो मैं आज दिल करूँगो, आज दिल करूँगो, ये तो अपने प्रकास तकार लिया ही भी सर ना, आज अपन प्रकास को लेंगे, और उस्वारी बात आईगे, और कुछ है कुछ पूछ ना? हाँ, काई कूँ? मैं समझे नहीं बात पूरी हाँ, अच्छा, अरे थवे सीता नुँ अरण करी रहा चो, त्याहां जो question mark छे, भक्ति मार्ग उको काहे पाशन्ड करी न जाननो, ए एलिगेशन छे, हाने एलिगेशन जवाब मा कही रहा चे कि ना ना, पाशन्मत न थी, पाशन्मत ने स्वीकार्या विना भक्ति मार्ग ने अनुसरो, एटले वात्मा परक पड़ी क्यों न, ए तो question छे, त्याहां जो, छे न, काहे न पाशन्ड मत करें, शा माटे भक्ति मार्ग ने पाशन्मत न मानी लेवो, तेना जवाब मा आगलनी वाता वी रही छे, एटले वक्ति मार्ग ने पाशन्मत के जो, चे वा बोलाए, यो ने जो बोलाए, य जो बोलाए, मरी जैजे, आपने जी जे जे जी करें चे, न? जेजे सुचे बेसिक अली जय जय ते नो जेजे था इचे ते लो जेजे एंट संस वालो जेजे नहीं जय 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 नो जेजे अवे ताव इन ख्यल्म और तो कुछ नहीं है कोई को तो अपन आके चलें खलके प्रवचन में अपने व्याक्षान में अपने ये समझने को प्रयार्थ कियो वेद के कारण वेद के दो तरह के वचन एक वचन जामे वेद कुछ अपने को करने की बात समझावे और एक वचन ऐसे के जामे करने की नहीं पर कोई वस्तु के स्वरुप की बात समझावे अंग्रे जीन अपन्या को इंपरेटिव और डिस्क्रिप्टिव स्टेटमेंट कहतक है कोई करने की बात समझानों मने आज्याग वाले वचन और साथ साथ मैंने आपको ये भी बात बताई के हर करने की बात में कुछने कुछ तत्व तो निरुपी थोगए सेस वैल्जु पर भले वो बात अगर के सामने नहीं आवे पर कुछने कुछ तो वामें तत्व निरुपित हो रहे हुए है और तत्व निरुपन की जो मनें descriptive जो statement हुए हैं उनमें भी कुछने कुछ तो आदमी मनें face value पर अपन कोई नहीं लगए कि कुछ बात अपने को suggest करना चाहरे हो है कोई तरह तो अपने को इंस्टिगेट या इंस्पायर करना चाह रहे है या प्रेरणा देना चाह रहे है पर कुछ में कुछ तो आदमी जतानों चाहता ही हो गया है वाको पश्टुदारण ये है कि जैसे कहीं आपको भड़का उठे और अचानक कोई या तो बोले अरे आग तो वामें एक इंप्लाइट सजेशन ये है कि भागो या बुझाओ कुछ ऐसे इंप्लाइट सजेशन हुए है अपन भले वाको डिस्क्रिप्टि स्टेट्मेंट के पहद लें कि सिर्फ आप तो निरूपक वाक्यमें भी होई है फूल को जैसे कोई यह कहा कि क्या सुन्दर फूल है तो इस वहली पर अपन समझ रहें कि खाली वरणन करे जारे है फूल को पर एक छुटी भल पात्वा में पाची से ऐसे होए कि क्या खुबसूरत फूल है देखो तो अपन बोलें नहीं है आज्या देने के अर्फ में ऐसे हर तत्त निरुपक वाक्य में कुछ आज्याएं होए है हर आज्या में भी कुछ तत्त निरुपकन होए है और व्यद के यारतरीके के दोनों वचनन सो दो कांड प्रकट भे एक कर्म कांड और एक ज्यान कांड कर्म कांड वो कांड तो जामे वेद अपने को कुछ करने की आग्याद है ज्यान कांड वो कांड तो जामे वेद जीव क्या है जगत क्या है परमात्मा क्या है जीव जगत को सम्मंध क्या है वगरे वगरे बातन को निरूपण कर रहे हैं वो सारो ग्यानकांड के अवाव है और साथ साथ मैंने ये भी बात आपको बताई थी के या तरह के कर्मकांड और ग्यानकांड में जो उखदेश दिये गए हैं कर्तविय के और वस्तु के स्वरूप के वो कर्तव के और वस्तु स्वरुप के जो उखदेश दिये गए हैं उन स्वरुपन को समझने को और उन कर्तवियन को करने को कौन अधिकारी है या बारे में वेद ने वर्ण और आश्रमीन को पकड़े अते तो भाई ब्राम्हन को ये कर्तव है अस्त वर्षम ब्राम्हन मुपनयित आठ वर्ष के ब्राम्हन को जनुईदो वेद अमध्या पईत वक्वेद पढ़ाओ या मुट्ए याको ऐसे करो याको ऐसे करो या दहरे ववगिरजेत यदि तुम को वैराग्या गया है संसार के आहंता ममता के बंधन सु तो सन्यास ले लो वगएरे वगएरे तो ये सारे जो नियम और ये जो सारे उपदेश हते ये वरणीं को और आश्रमीं को उपदेशी करके दिये गए ते मैंने वेद यो मानके चले तो कि मैं अपनी बात उनको कह रहे हूँ कि जिनने वेद पढ़ रहे है जिनने वेद पढ़े नहीं है मैंने आपको कल भी ये बात संक्षित में बताई थी कि उनके लिए वेद जो अपने आपो चतुर्थ आश्रम चतुर्थ वर्न शूद्र मानियों जाए है वो चतुर्थ वर्न शूद्र के लिए ये बात बताई गई थी कि वो कर्मकांड है वो सब वो ऐसे कर सके है जैसे ब्रामन क्षत्री वेशी के होंगे पर वामे मंत्र नहीं बोले जाएंगे और वाक्रमने जैसे वो ब्याह करेगो तो आगनी के फेरा फिरेगो पर अगनी के फेरा फिरते वकत जो वेद के मंत्र बोले जाएं वो वामें मंत्र नहीं बोले जाएंगे क्योंकि वेद ने ये सोची थी कि वाकू वेद पढ़ाय नहीं गयो है तो वाके द्वारा किये जाते कर्म में वेद के मंत्र नहीं बोले जाएंगे साथ साथ ये भी खुला सा वाबकत था तो कि ब्रामहन ख्षद्री वईश्च कि यो बेटाएं वेद नहीं पड़पाएं हैं तो उनके भी जो भी संस्कार हैं जन्म से लेकर सोले संस्कार माने गए हैं उनों सोले संस्कार अन्में कियो जातो कोई भी कर्म वेद के मंतर के साथ नहीं होगो सिर्क क्रिया क्रिया होईगी मनें वो कर्मकांड को पूरो अनुष्ठान होगो पर मंतर नहीं बोले जाएगो क्योंके वेद वाने पढ़ो नहीं जाने वेद पढ़ो नहीं वाकू वेद बोलने को अधिकार नहीं, जाने वेद पढ़ने, वाकू वईदिक मंत्रन सु कर्म कराने को ब्राम्हन को भी अधिकार नहीं। एक बड़ो फ़नी एक अनुगोँ मेरे एक बखत निगाह में आयो, कान में आयो ये बीच में वो टीवी में एक सीरियल आई थी Discovery of India थी के चाण के तिमों को याद नहीं नीचे स्ववा जाती तिमों को Discovery of India वहां में वो नासदाती नोसदाती मंत्र वेद को बोले जाता तो ना सदासी नो सदासी तमा आसी तमसा गूड़ मग्रे या तरह को को मंतर आता तो है अचा कुछ न खा हाँ ऐसे कुछ आता तो तो वो मंतर टीवी में आयो करके बहुत सारे बच्चाएं बोलने लग गए बच्चा तो कोई भी चीज बोले अपन गाली बोले हैं तो बच्चा गाली भी बोले तो वामे तो कोई चिंता की और विचारने को बात नहीं है तो funniest part वाकर वरोग के एक गवर महराज कहीं कर्म करा रहे थे तो जो वेद के मंतर थे वो तो बिना वेद के सरके बोल रहते हैं बिल्कुल फ्लैट रेंडरिंडरिंग रररररररररररररररररररररर ऐसे और जो वेद के मंत्र नहीं हते ऐसे जो चालू खाता के मंत्र रहते उनको वो क्योंकि उनने टीवी सुन लियो तो करके वेद के सुरन में बोल रहते वासु फिर मों को एक वक्त ऐसा ही फ़नी मों को ऐसी सब बात देखों मों को भी फिर कुछ फ़नी खयाल आ जाए तो मैंने कि यह कहीं बहुत पॉपिलर हो जाए वेद के मंत्र या तरसु तो पुष्टी मार्ग में कहीं हो ने जाए चगन मगन प्यारे लाल कीजिये कलेवा छीकेते सगरोद दी ऊपर चड काडी लेवो पैरी लेवो जगली फैट बांदी लेवो मेवा स्वाहा क्या हालत हो वे सोचो या तरहे तु कोई बिना सोचो समझे क्योंकि इस तो सब चीज पॉपिलर होने पर कहीं भी चीज कुछ भी पॉपिलर हो जाए तो जब पॉपिलर हो जाए फिर सब जन्हेवा को कापी करने लग जाए बिचारे वेद को ये कल्पना नहीं हती के छगन मगन प्यारे लाल कीजे कलेवा भी कोई वेद के स्वर में बोलेगो तो ऐसी सारी बात है हती जिन सो महाप्रभुजी कह रहे हैं कि ये सारी ततलिक हैं क्यों भई वाके मूल कारण में महाप्रभुजी ने अपने कोई बतायो के स्वाध्यायादी क्रिया ही ना ब्रामन खुद स्वाध्यायादी क्रिया ही हो वाको वेद ही नहीं आवे है वेदक्त क्रिया ही नहीं आवे है और वेदक्त मंत्र को उच्चारण नहीं आवे अच्छी तरह सूँ और वेदक्त मंत्रन को उच्चारण करने के लिए जो आचार होनों चाहिए वो सारो वापो सिस्टम कॉलेप्स हो गया वामे जब वेद के यह हाल हो गए तो वैदिक धर्म कैसे सर्वाइव करे यह बेजिक महाप्रभुजी की प्राब्लेम है सामने और वही कांटेक्स में सारी बातें करी उनको मैं रिपिट नहीं करूंगो वामे मैंने आपको यह बात समझाने कोशिश करी कि जब या करेसू स्वाध्याए कर लोगन को कुछ सवाल ऐसे पैदा वही कि स्वाध्याए की चर्चा अचानक क्यों आ गई पर यह कुछ कड़ी बद्ध समझो यह स्वाध्याए को तो कोई ने बहुत अच्छो काम की हो बहुत बहुत धन्यवाद कि स्वाध्याए को यह सब लिख दियो तो वो जो स्वाध्याए की चर्चा यह लिए आई कि जैसे एक कोई डॉक्टर है वाकु दवा करनी है जो मेडिकल की जो भी बुक्त हैं वो तो वाकु पढ़नी पढ़ेंगी के नि समझे हो होमियोपैथी करनी है तो मटीरिया मेडिका पढ़ना पढ़ेगो समझे हो आयवर्वेथ की चिकिसा करनी है तो चरख सुर्षूट पढ़ना पढ़ेगो अब चरख सुर्षूट नहीं पढ़े है मटीरिया मेडिका नहीं पढ़े है जो एलोपैथी की जो जो ग्रंते हैं उनको नहीं पढ़े और सीधो इलाज करे तो क्या हाल हो है खुद को नुकसान हो है दूसरे को नुकसान हो है और ऐसी जब भी बात आए तब मुझको मेरो एक करमचंद कंपाउंडर याद आ जा है रवकत वो भी मैं आपको सुना दूँ पर किशनगर में एक वकत मुझको बुखार आ गयो अब भुखार आ गयो तो बहुत 3-4 डिगरी भुखार आया फिर कोई डॉक्टर मिले हो नहीं तो हमारे करमचंद कंपाउंडर हो तो वो डॉक्टर मर गयो करके दवा खाना को मालिक हो गयो तो वह ने ट्रिट्मेंट के लिए मुको आयो और मुको आकर देख करो वानी कहिए कि आपको जो है वो शायत तो निमोनिया अ हो सके, साए तो malaya हो सके, साए टो type her हो सके, तो तीनों गोलियां दे दी, मैंकी दख्रु तीन तीन दोकर के एक साथ हो गए है, मैं भूल हो सके हैं अभी बहुत खराब हमान चल रही है अपन शरणा दट तर वाके क्या करते हैं मैंकी, कि लाओ चलो तीनों गोली ले लें, बुखार तो 25 बार मेरे को भी आयो है पर ऐसे चमड़ी तो कभी नहीं खिरी उन्हें कि नहीं खिरा चिंता मत करो सब ठीक हो जाएगो पर बुखार तो ठीक हो गयो वो चमड़ी खेनी शुरू भई तो पैर की चमड़ी जैसे बटाटा को अपन छिलका चिले या तरह सु हाथ में आवे तो भागयो किशनगर तो यहां कि वो मिनेचर मोदी के पाथ महिना डेड़ महिना इलाज करवा है और तब जाके मान मान बच कई और दूसरे को आवे नद तो मॡर्डर हो जाएं तकलिफ इतनी हैं खुदको कोई सीविर्ड रेख्षन आ जाए तब अपन वाको अपनछों के इंगो बहुता गयो आज है अपनियों कहेंगे बेवकूफी में कह लिए पर दूसरे को या तरीके के सीवियर रियक्षन आप है तो मर्डर में काउंट हो गए तो कोई को मर्डर अननसेसरी नहीं हो जाए वाके लिए अपने को कम सो कम स्वाध्याय करना चाहिए वो स्वाध्याय की सारी परक्रिया मैंने बताई के स्वाध्याय की परक्रिया कैसे समझी जाती थी वो ये परक्रिया थी वो मैं रिपिट नहीं करूंगो पाची वो स्वाध्याय करना चाहिए वो स्वाध्याय करतो रहे तो ब्राम्हन ब्राम्हन है वो स्वात्याई नहीं करें तो ब्राम्मान भी शूद्र है ये शास्त्र को स्पष्ट अभी प्राय हतो साथ साथ में मैंने आपको एक बात संक्षित में बताई थी कि वेद के कर्म और ज्यान के जो उपदेश हैं इन उपदेशन में वेद ने वरणाश्रम को उपदेश नहीं दियो है पर वरणाश्रमीन को ये उपदेश दियो है ये दो वेद अपने को पष्ट तया समझ रखने चाहिए वरणाश्रम को उपदेश तो वाब अखत जीवन प्रणाली हती सो जीवन प्रणालियती वाँ में उपदेश देने को क्या हुए वाको मैंने आपको समझाये तो या अधंगसू के नराज्यम नचराजासीद नदंडो नचरांडिका दंडे नईव प्रजासरवा नियमाना परत्परम हर व्यक्ति अपने आपको एक दूसरे सू धर्मसू कंट्रोल करते हैं तो जहां ट्राफिक डिसिप्लिंड है वहाँ डिसिप्लिंड ट्राफिक है वहाँ पुलिस की जरुरत नहीं हुए और जहां पुलिस है, वहां तो पुलिस को भी घूस खवा के ट्राफिक के डिसिप्लिन तोड़े जा सके हैं तो यह सेल्फ डिसिप्लिन और इंपोस डिसिप्लिन को यह बेजिक डिफरेंस है कि जा बखत अपन कोई डिसिप्लिन इंपोस करेंगे, वह बखत दो-चार आदमी तो ऐसे मन चले मिली जाएं कि जिनको पुलिस को भी घूस खवा के या पुलिस नहीं होए तो गह राजरी में तोड़ देने की महज एक शौक सुझ जैसे क्रेप्टो मेनिया हुए पाकित में 10 रुपिया है पर पड़ियो रुपिया कोई तरह ऐसे उठाई लेनो चोरी लेनो या परिकर कोई discipline को तोड़ने को भी आदमी के भीतर रहे हो भयो एक मेनिया है और वो तोड़े है तो वो तोड़े है करके शास्त्र ने फिर वाके पर शास्त्र ने जा मोड पे जाके उनको डिस्क्वालिफाई किये वो रहस्य कभी कोई ने खोलियो नहीं और वाके कारण लोगन में अश्रद्धावनी स्वाभावी के मनें बुद्ध बुद्धि चरिया आप देखोगे तो वामें दौनों बात बुद्ध भगवान निरंतर कहए हैं हर वक्त कोई आदमी शुद्ध पवित्र कैसे होना चाहिए वो जब बुद्ध समझाना चाहें तो उनको ब्राम्वन याद आवे जैसे ब्राम्वन वेद पड़े हो ब्राम्वन अपने स्वाध्याय तब शील में निरत ब्राम्वन और जब पाखंडी कैसे होए तब उनको जाने कि ब्राम्वन याद आवे बाच्यों के जैसा ब्राम्वन पाकंड करें बुधी चर्या में अपन देखें निरंतर या तरीके को situation को गुद्ध फेस कर रहे हैं वाखथ के जो यग्य है वो यग्य की भावना सो नहीं होके मांस खाने की भावना सो किय जा रहे हैं ब्राम्मन जो है वो माम्स खाने के शौखीन हो गए करके माम्स खाने की मना ही हती एक बात समझो माम्स खाने की मना ही हती पर यग्य में जो पशु की बली दी जाए वाको माम्स कंपल सरी खानों ही परतो तो वाको माम स्कंपल सरी प्रसाद के तोर पे खानों ही परतो तो करके ब्राम्मन ने के यह यह बहुत अच्छा अपनी को रस्ता है चलो करो यग्यों जैसे अपन चपन बोग करवाने के नहीं अच्छा रस्ता है करके कराव चपन बोग लाओ मठडी वो अच्छी बात है पर जहां वो प्राक्त है वहां करते है तो कोई के निगाह में कुछ बात आती नहीं करके बुद्ध पगवान ने पहली बार प्रोटेस्ट कियो कि चलो तुम इन जानवरन को होम दे रहे हो तो मेरे को होम दो चलो मेरे बली दे दो यगी कुंड में यदि तुमको स्वर्ग मिलतो है तो उनने अजार शास्तों ने कहें नहीं नहीं तुमारे को कहते हैं बली दे सकें तो उनने कहीं छोड़ो है इन जानवरन को दस अजार गेटाएं वहां काटने के लिए धर रखेते क्योंके सब भीड़ खटी हो जाए खाओ बस खानो एक धंदा तो खाने के लिए जाब अख़त अपन मामस खाने के लिए यग्य करें तो वहां वेद के कर्मकांड की जो सेंक्टिटी हती वापे सब को डाउंट हो गयो मने चारवाक ने तो गुद्ध तो विचारे सब भी व्यक्ति हते करके बगवद आवतार हते करके उनने थोड़ी पुलाइकली बाते ही पर चारवाक ने तो बहुत ही मज़ेदार बात कह दी करें तुम ये भेडन को आग में जोभने से समझ रहे हो कि सब्सवर्ग मिलेगो तो चारवाक ने कहिए कि मैं तुमको और सब्सवर्ग मिलेगो तो तो तु अपने बाप को ही काटके डाल जा सबसु पहले तो दोनों तुमको स्वर्ग मिल जाए बाप भी स्वर्ग में और तू भी स्वर्ग में ये सब कहने की हिम्मत क्यों पड़ी क्यों पड़ी ये सब कहने की हिम्मत लोगन को मने जा वेद को अपन ज्ञान को स्रोत मानते थे वा वेद को महाविर स्वामी ने ये कह दियो महाविर स्वामी ने तो नहीं कह विचार इने पर जैनीन ने परवर्ती जैनीन ने वो जगड़ा के कारण कह हो कि ये वेद जो हैं वो तो राक्षसन के लिखे बहें क्योंको उनको अहिंसा पसंद थी और अपन वेद के नाम पे हिंसा करते थे चारवात में तो और गाली गलस देख यह बात करी कि बंड धूर्त निशाचरा वेद लिखने वालों से बंड धूर्त निशाचरा यह सारी बात है क्यों भई वेद के अपराचसु के वेद के अनुष्ठान को जीने में अपन ने वो ही सिच्वेशन पैदा करी के देरो हरम हैं आई नाय तक्रार तमन्ना अपने को धर्म भी जीनों हैं और मामस भी खानों हैं धर्मू ना पाड़े गोई मामस मत खाओ पर यग्य में क्योंके छूट मिली थी करके चलो यग्य करेंगे मैं लग्दाफ गया तो नँदेखो वो जो कल मैंने आपको बताई किया तो अपने या काल साइक्लिकल है वह को एक्सपर्ट प्रमान बताओं के वेद मैं की जाती हिंसा को विरोध गुद्वगवान ने कितनी डैरिंग के साथ यह करेंगे चलो बेरन को छोड़ो और मेरे को या में बलिदान दो और वहीं लदात में जो उनके सबसु बड़े लामा हैं उनसे मिलने में गए हो बड़ी देर मिले बादचीत बैठके कियो वाकवाद हमने कहीं कि थोड़ों देखें गुमपा उनने आग्यादी के आँ देखो बले तो नीचे जब अंडरग्राउंड में गए तो बेड़ें कटी भई लटक रही थी कोई पचास साथ बड़ा आच चले हो गया कि यह बड़ गौंपा यह में इतनी बेड़ें क्यों लटक रही हैं कटी भई यह क्या चक्कर है उनने के ऐसा है का हमारे मामस खाने की मना ही है पर महमान को खिलाने की मना ही नहीं है तो महमान को या जाए तो अचानक कहा सुला में भेड़ तो हम काट-काट के रखे हैं वाँ क्यों कि वहाँ को ख्लाइमेट ऐसा है कि काट के रख दो तो भी वो जैसे रेफ्रीजरेटर में रखो तो भिगड़े नहीं ऐसे काटे वह बकरा लटक तो रहे और भिगड़े नहीं और थोड़ फ़ड़ फिर खाते रहें उनने मुस्त के आपको भी खाना है नहीं की भागने दे यार यासे में गुते सीन देखके वॉमेटिंग हो रही है सब कटे बाए यासे ठेर सारे बकरा तो मुने टाइम साइकलिकल है जिस जगह से ले चला था रावर हम वही आए हैं फिर गूम के तो या तरीके को चकर सब जगह है अपने याभी है उनके याभी है वामें कोई घबराने की बात नहीं है महाप्रवजी घबराने के लिए ये सारी बात नहीं कर रहे हैं प्रवजी बात करें कि चाहे बीमार पढ़ गए चाहे तो लकवा हो गयो पर एक बात तो नश्चे निश्चे करो कि जीनों है कि नहीं जीनों है वेद अपने को जीनों है कि नहीं जीनों है यदि जीनों है तो अपन कैसे जी सके हैं आज की स्थिति में और मरनों है तो मरो वा आदमी suicide attempt करने जातो है, और पुलिस वाको पकड़ ले, तो वही suicide करनो गुना है, और वामे वाकू पांची चड़ा दी जायतो, क्यों suicide attempt कियो, तो वह चाहता ही है, तो वही तुमने दे दियो, क्या परक्या पड़े हो, तो suicide attempt वो punishment पांची तो नहीं हो सके न, तो जाकू मरने वाकू तो मरने दुवा में तो उपाई नहीं है, तो जाकू बात सोचनी पड़ेंगी, महाप्रभुजी कल मैंने यही आपको बतायो, क्यों वेद की जिजी विशा के आवतार हैं, वेद जीनों चाह रहे हो है, करके महाप्रभुजी प्रकट वहे हैं, वेद मरने चाहता हो तो महाप्रभुजी काई को प्रकट होते हैं, वेद जीनों चाह रहे है, करके महाप्रभुजी प्रकट वहे हैं, वेद मरने चाहता हो तो महाप्रभुजी काई को प्रकट होते हैं, वेद जीनों चाह रहे है, करके महाप्रभुजी काई को प्रकट होते हैं, वेद जीनों जानने की इच्छा जीजी विशा यानि जीने की इच्छा वेद के जीने की इच्छा श्री महाप्रभुजी के रुप में प्रकट भाई है यह हम अपन क्या है तो जरावी आतिशयोक्ति नहीं कर रहे हैं यह बात भी मैंने आपको कल बताई वाके तहद महाप्रभुजी की क्या स्कीम है कि कैसे अब वेद जीवे वो भी मैंने कहला आपको बतायो कि महाप्रभुजी अपने को यह समझाना चाह रहे हैं कि छीक है वेद ने जो बात करने की कई और वो करने की बात जिनकू कई वेद ने जो बात जानने की बात जिनकू कई वो बात जिनकू कई कि या तरह से तुम ब्रह्म को जानो यसे वामें बहुत सुंदर वचे नावे है भ्रगुर्वई वारुणी वारुणम पितरम उफससार अधीहि भगवो ब्रह्मेती तगुम होवाच तपसा ब्रह्म्ह विजिग्यासस्व कतम भ्रगु वरुण को बेटा वो भ्रगुरुषी वरुण के पास गए और वरुण के पास जा के उनने कई के पिताजी मुख ब्रह्म को ज्यान दो पिताजी ने कोई कंसेजन नहीं दियो के तू तो मारो भीक्रचा तुने तो इनने इंपंट बनावी दूँ कि नुटिंग दूइंग तंपसा ब्रह्म विजिज्जया सस्वु तब करें तब कियो तेने को ब्रह्म को जानने आ गयो जब तपयो नहीं है जब तेने ज्यान की साधना नहीं करी शवण मनन निधिध्या सन्नीं कियो यम नियम अपनों इतनों मानियों जैसे समझो आज की तारीक में ऐसे तो कोई के पास जावे नहीं और कोई बतावे भी नहीं और जावे तो फिर तुरा तकाल ब्रमजिग्यासा के बजाए ब्रमज्ञानों के दोई शी शुरू हो जाए भेट धरने वालों हो एचेला तो पर छोड़ा सो कांट्रास्ट करके देखो तो पता चलेगो कि कोई की बहुत सुन्दत लड़की है और वाकू कोई चाहने वालों पिताजी के पास पहुंच जाए कि पिताजी आपकी लड़की बहुत खुबसूरत मुखो देदा और वो पूछे कि भाई तैने कुछ कमावे खावे इसनी मैं ऐसे घर में बैठे रहूं मेरे बाप को मैं लाड़क वायो दीक रहा हूं कोई देगो लड़की गठाउट केगो कि नी इतनी हिम्मत अपन लड़की के बारे में निभावे हैं जो देखिक आत्मिक सबसू उपर को अपनों सम्मंद है वाकू तैयार बैठे रहे ह जैसे कोई मौम बत्ती में सु मौम टपक तो हुए ना कि महराज की मड़ी आख फोल रसकी बुंदे पड़ी या तरह सु टपकते वह से मिलें थोड़ो सा अपन जान ले ना और अपन को टपकनो शुरू हो जाए मौम बत्ती को मौम की तरह क्योंके नीचर बदल गए अब अपने को अधिकारी की जिग्यासा नहीं है अब अपने को शुरूता की जिग्यासा है अब अपने को शुरूता के अधिकार को विवेक नहीं करनो है क्योंके हर एक के मन में ये फितूर गुस गयो कि हर धर्म हर शास्त्र हर करतव हर एक को है सब को युनिवर्सल युनिवर ग्लोबलाइजेशन को हो गया है, कि हर चीज को ग्लोबलाइजेशन होनों चाहिए, ति ये ग्लोबलाइजेशन ने अपने को मार दियो है, एक बात ब्यान समझो, बहुत सारी चीजन को ग्लोबलाइजेशन हो सक है, जुता कि जो मौडल हैं, उनको ग्लोबलाइजेशन हो सक ह है TV के प्रोग्राम को computer के प्रोग्राम को software को globalization को सके पर अपन धर्म और अभण रहस्य उन को जाबखत globalization करेंगे ना तो अनधिकारिन को अपन जाबखत देंगे वास्व निरंतर नुकसान ही होने बालों हैं आप पूछोगे क्या नुकसान और एक सामान निबात आपको बताऊं जो मैंने कल आपको थोड़े संक्षिप में बता दीती तो शंकरा चाहे जी ने सपष्ट एक बात कही थी कि जगत जो है वो मिठ्या है ब्रह्म निराकार है और जीवो ब्रह्मभईव नापर ये जो है वो मेरो तत्व ज्यान है और ये तत्व ज्यान को सुनने को अधिकार कौन को वाको उनने सपष्ट खुला सा कर दियो कि नित्या नित्य वस्तु विवेक इहा मुत्रार्त फल भोग विराग शंदमादिस आधन संपत्ति और मुमुक्षता जिन में होए उनको ये बात समझाने किये कि जगत मिठ्या ह वाके जो spiritual context है या जो वाके religious context है उन सब में मत समझो common sense को एक context में आबात को समझो तो बात समझ में आ जाएगी कि जाव यक्ति कू नित्या नित्य वस्तु को विवेक है मतलब कि देह अनित्य है आत्मा नित्य है दैहिक सम्मंध जो है ये मेरो बेटा ये मेरो बाप ये मेरी पत्नी ये मेरी संतती ये सारे सम्मंध अनित्य है और ब्रह्म को और आत्मा को जो सम्मंध है वो नित्य है या तरीके को नित्या नित्य वस्तु विवेद इहां मुत्रार्त फल भोग विराग न वाकु या दुनिया के कोई फल की कामना है न परलोक में कोई स्वर्ग लोकादी की कामना है उन सारे फल भोगन में जाकु विराग है शमदमादी साधन संपत्ती है साधना में लगयो भयो है और मुक्त होनों चाह रहे हो है महाप्रभु जी बहुत गजब की बात कहें कि यार फिर वाकु कहने की जर्रत क्या हो स्वता समझ जाएगो ये सारे रहस्यतो इतनों जाकू हो गए हो क्वालिफिकेशन तो वाकू कहने की जर्रत नहीं रहोगी कि ये जगत मिथ्या है सक्ति भी होगो तो वाँ पर लल्चाएगो नहीं ब्रह्म और आत्मा जो हैं वो एक हैं ये वाकू कहने की जर्रत ही नहीं होगी क्योंकि जाको इतनी कड़ी बंद गई है ब्रह्म के साथ वाकू तो कहे बिना भी ये समझ में आ जाएगो कि आहम ब्रह्मास में यदि इतनी सारी बात सिद्ध हो गई कि ब्रह्म ही नित्य है और एक है और मैं जो कुछ हूँ वाकू महापरभुजी को इसाफसु अम्शू तो शंकराचेजी को साफसु साक्षाद ब्रह्मू वो थोड़ो सा डिफरेंस हो सके पर उतनी बात बिना कह भी वाकू समझ में आ सके है तो ये बात समझो कि वो अपन ने जब नहीं समझायो तब क्या स्थिती भई वाकू एक सीधो सो उदारन भारती दर्शन और धर्म के इतिहास में एक जलंत उदारन ये है कि जो अपनी आस्थाएं हती राम, कृष्टन, शेव, दुर्गा, गणपती उन सबन में से अपनी आस्थाएं खंडित हो गई उनकी मूर्ति को पूजने में जो अपनी आस्था हती ये कर्मकांड करने में जो वेद ने अपने को उपुदेश दियो कि ये तुमारो कर्म हैं, ये तुमको कर्नो हैं वा कर्म करने में अपने आस्थाएं खंडित हो गई क्यों कि अपने को ये समझ में आगयो कि सब कचु मिठ्या है अपने को वो समझ में नहीं आयों कि ब्रह्म सत्य है पर अपने को ये समझ में आगयों कि ये सब मिथ्या है जो कुछ अपने करतव रहते शास्त्र के बताइब है वो सब बेकार के फाल्तू है जान के लेवल पर ये कुछ भी टिकने वाले नहीं है ये बात तो समझ में आ गई पर ये बात तो समझ में नहीं आई कि नित्या नित्य क्या है इहां मुत्रार्थ फल भोग विराग क्या है शम्दमादी साधन संपत्ति क्या है ये बात तो अपन नहीं समझ पाए शंकराचाय जी के कहने के बावजूद भी करके हर व्यक्ति निष्ठाहीन हो गयो न शाइव सच्चो शाइव रह गयो न वैष्णव सच्चो वैष्णव रह गयो न गणपती को भक्त सच्चो गणपती को भक्त रह गयो न देवी को भक्त सच्चो देवी को भक्त रह गयो न योग साधना करने वालो सच्चो योगी रह गए हो और न कर्म साधना करने वालो सच्चो कर्मठ रह गए हो या तरीके को एक वॉइड एक ख्यावोस अपने भारती संस्कृति में एक पन्द भयो और वा उत्पन्द भये को फिर अंत में परिणाम ये आयो कि ऐसो आज की तारीक में मने पहले मियां बावरे और उपर खाई भांग मियां विचारे भांग नहीं खा मैं पर क्यों कहवत ऐसी है पता नहीं कि पहले मियां बावरे और उपर खाई भांग वा तर ऐसो जा करें कि निश्ठा हीनता को जावखत अपन जी रहे हैं वह निष्ठा हिंता को जीने में अपने को भारत सरकार ने और समझा दियो कि धर्म निरुपेक्ष होनों चाहिए सब। धर्म निरुपेक्षता अपने को ये समझ में नहीं आई कि हर व्यक्ति को सचाईसु स्वस्वधर्म में निष्ठ होनों चाहिए और वो यदि व्यक्ति को अपने में माद्दा होनों चाहिए एक ज्ञानी सची ज्ञान साधना कर रहे हो है वाकु स्विकारने को अपने माद्दा होनों चाहिए एक कर्म मारगी कर्म में तपरायन है वाके स्विकारने को अपने को माद्दा होनों चाहिए हर आदनी छीना जगती में उलज गयो धर् तो वाकु भी अपने हैं बुला लो चाहे तो कोई जान मार गियो है वाकु भी अपने हैं बुला लो चाहे तो शाइव भक्त है वाकु कैदो कि ना ना तुम विष्णु भक्ति करो कोई बात नी ऐसे ऐसे भी उदारण मैंने देखे हैं कि लोग यहों कहें कि श्रीकृष्ण शर्णम्ममा नहीं जपनों चाहिए, कोई श्रीकृष्ण शर्णम्ममा नहीं जपनों चाहिए, कोई श्रीकृष्ण शर्णम्ममा नहीं जपनों चाहिए, तो उननी कई तो क्या जपनों चाहिए, उननी कई शिवायो नमद जपनों चाहिए, तो विचारे पुष्टी मार गी विष्टनव नहीं ब्हुगा तो रही नहीं सके नहीं नहीं हमें। यह बेजिक अपनी ड्रॉब है कि थाकु जी को मःषडी आती है वाकी सुगंद अपने को भाहर आती है। एरा के बार फिर कोई कहे के भूकर हो, अमाइं प्रिश्ट का के जी बहुत सुन्दर कहते के परसाथ को परिष्रम देना ही नहीं, परसाथ दिगे मने खाई जानो, नहीं खाऊ तो परिष्रम हो जाएगो परसाथ को, क्या परसाथ दी दई भी बस तु है न, तो वो निर्णी मैं भूला खिप बादता तुम्हा करो पूरी बारात कुम्हां? विश्णम ओके तो शिवायन्यम नहीं जप़ जाये, शैव को शिवायन्यम जरू जपनों चाहिए, विश्णम को अस्टाक्षा जपनों चाहिए, वो बहुत बड़े संत नहें हम को कहिए, तो मैंने क rằng मेरे को कहाई को तकलिफ दे रहें, बड़े संत के पास जाओ नो तुम शांती सुन, उन्हें कहीं, वो संत के पास गए, तो जो कह दियो से करो, अब खोते माता, मत खाओ हमारे, तो या लिया आपके पास आए, तो मैं तुम को ये कहूँ, कि तुम शाहिव हो, तो निश्चित शिवायुनमा जपो, और वेश्णव हो, तो निश्चित श्रीकृष् समझः एंगे, तो निश्चित श्रीकृष्णों मंके हो जपो, ये ये, श्रीकृष्ण शर्णामा जपो, तो ये, एंभर जपता है। से जब को ये तेक रोड़ जपो, और आदमी 25 को उन्पर आवे, तो पहसे अपने को इन पर अवे, पर ध्यान सु समझगो, या अज तरह सू इनको मिसगाइड करने वाली जो वृत्ती है कि हर व्यक्ति को अपने फोल्ड में ले लेनो कोई तरह सू छल सू बल सू कल सू वो चुनावी हत्खंडा हो सके है वो धर्म नहीं हो सके धर्म कभी ऐसो हो नहीं सके धर्म में या तरह के कॉम्पिटीशन की कोई जरूरत नहीं है और जा वकत अपन कॉम्पिटीशन से धर्म जिएंगे तो बात फिर वो गालिब की पाशी दोरानी पड़ेगी के देरो हरम है आई नाये तक्रारे तमन्ना वामन भी ये शौक करा शेह पना है अपने को कॉम्पिटीशन करनो है कोई नाम से जगरनो है कोई नाम से एक दूसरे को नीचे गिरानो है कोई नाम से छिना जप्ती करनी है कोई नाम से फॉलविंग बढ़ानी है अब अपने हाथ में और कुछ नहीं आयो तो धर्म आगे हो तो वह नाम सु कर ले हैं, धर्म नी आतो तो दंदा आतो तो वह नाम सु करतें, कुछ आदमीं को या तरीके की टेंडेंसी हो वह ही है, वह टेंडेंसी सो अपन भी टेंडेंसी के अपन भी विक्टिम हो गए हैं, ये बेजिक बात है, जो नुकसान हो गए ह महाप्रभुजी ऐसे कह रहे हैं पूछ ले तो वासु कि आमें कहां कहयो है कि तीन बका तुपवास करो तीन दिन तब श्री कृष्ण शर्णम मामा बोलो सरवात्मना नित्यम श्री कृष्ण शर्णम मामा बोले को कहयो है तो वाने पढ़े हो नहीं अब कोई बात महाप्रभुजी के नाम से कोई संत को ऐसे समझा दे वासंत को क्योंकि अपनो संप्रदाय बढ़ानों है तो अपन भी यही काम कर रहे हैं कोई वो संत ऐसे कर रहे हैं आज पुष्टी मार्ग में अपन भी यही काम कर रहे हैं क्योंकि अपने को अपनी following बढ़ानी है, एक बावा ने मुखवा समझाये एक दिम, कि हर मंदिरन पर माइक लगा देने चाहिए और सुभ़ई सुभई उठक के लिए पाठ करवाने चाहिए, कि सारी गली, सारो महला सुने, क्योंकि मुसल्मान लोग सुभई आजान पढ़ है अरे बाई पढ़ने दो उनको शांती सु, वह आजान पढ़ रहे हैं वहां मैं आपको क्यों दिल उठल उठल हो रहे हैं, आपको क्यों क्यों कॉम्पिटिशन का भाव जग रहे हैं, आपके हैं कहो गए तो कि यमनाश्टक सुभई माइक पर लगानो, वो लगा रहे हैं कर स्वाध्याई नहीं करें हैं वाब अखत या तरीके के नुकसानों हैं ये स्वाध्याई नहीं करने के कारण ब्राम्मन को वेद ने पनिश्मेंट दियो कि यदि तेने वेद को स्वाध्याई नहीं कियो तो तू ब्राम्मन नहीं है यार तू शूद्र है चल गेट आओ अब ब्राह्मन ने वो